नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर सचिन देव दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे कि लहसुन के इस्तिमाल से आप अपनी सेक्स लाइप को कैसे बहतर कर सकते हैं लिविडो की कमी है, सेक्शुल डिजायर नहीं है, पैनिस में तरव नहीं आपाता है कैसे इसे दूर कर सकते हैं लहसुन का इस्तिमाल हम सबजी में करते हैं, खाने में करते हैं, सुआद बढ़ाता है लेकिन इसका इस्तिमाल आईरुवेधिक मेडिसिन के रूप में भी किया जाता है जैसे कि अगर आपका kolesterol बढ़ा हुआ है तब आप लहसुन खा सकते हैं, high BP रहता है आपका लहसुन इस्तेमाल कर सकते हैं, blood flow कम है यानि खून का परवा कम है आप लहसुन का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप ये अच्छे से जानते हैं कि जब पैनिस में तनाव की जरूत होती ह है तो blood flow आपका अच्छा होना चाहिए लहसुन के अंदर पाए जाता है ऐलिसिन नाम का chemical ऐलिसिन नाइटरिक ओक्साइड बनाता है आपकी बूड़ी में और नाइटरिक ओक्साइड पैनिस में तनाव के लिए बहुत important होता है तो जब आप लहसुन खाते हैं नाइटरिक खतम हो जाता है उसका असर खतम हो जाता है तो आपको ऐलिसिन कैसे लेना है आपको लेना है लेसुन कच्चा आपको कच्चा ही लेसुन इस्तमाल करना है उसे पकाना नहीं है आप उसे चबा करके खा सकते हैं हालाकि थोड़ा सुआद में कड़वा होता है या फिर आप उस कली जैसे खाली और उसके उपर पानी पी लिया उसे आप निगल सकते हैं तो उससे भी आप बस सकते हैं साइड इफेक्ट की बात करें तो साइड इफेक्ट इसके नहीं होते हैं लेकिन एक डोस जान ले आप एक दिन में दो या तीन से ज़्यादा कली ना ले कली की बात कर र ख़बाने की दिग्क्त हो खतम हो जाती है ऐसा नहीं कि आज आपने खाई और आपको एकदम शेर वाली ताकत में लगाई ऐसा होता है रेगुलर आपको का इसतिमाल करना होता है साइड इफेक्क नहीं होता लेकि पस एक फोड़ा साइश की डिसर डिटिज ये कि smell इसमें आती है, जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो मुंग से दूरगण्द आती है वो थोड़ा साथ आपको SSS कर सकता है, तो उससे बचने के लिए आप सौुफ का इस्तेमाल कर सकते हैं, mouth freshener का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आजकल कुल्ला करने वाली जैसे लिस्ट्रीन होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं इन चीजों का इस्तेमाल करने से जो मूँ की दुरगंध है उससे आप बस सकते हैं सर्दी है गर्मी है आप दोनों मौसम में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं फिर से कह रहा हूँ दो या तीन कली से जाद आप इसे ना ले वनना फिर side effect भी बनने शुरू हो जाते हैं उमीद है वीडियो पसंद आये होगी अगर कोई question इससे related आप करना चाहते हैं तो message कर सकते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ जल्दी मुलाकात होगी आपका दिन शुबो नमस्कार धन्यवाद